प्रद्धान मंत्री श्री नरेंद्र मोडी के विकसित भारत के संकल्प को साकार करने की दिशा में देश की धाई लाक से अधिक पंचायतों ने ग्रामीन भारत को सामाजिक, आर्थिक, शेक्षनिक और आरोग्य की द्रिष्टी से काया कल्प करने का बीड़ा उठाया है। दो हजार चौदा के बाद से देश ने अपनी पंचायतों के ससक्ति करन का बीड़ा उठाया है। आज भारत की पंचायते गाउं के विकास की प्रानवायू बन कर उभर रही है। सभा के माध्यम से जन जन की भागीदारी सुनिश्चित करते हुए अपने गाउं में साकार करने के लिए संकल्प लिए हैं और इस दिशा में आगे बढ़ चली हैं। पंचायती राजमंत्रालय की ठोग सरण नीती राज्यों के सहयोग से हर गाउं आरोग्यता के साथ सम्रिद्ध और सशक्त बनने की राह पर है। इस कड़ी में सबसे पहले बात केरल के वाईनाट जिले के एडवाका ग्राम पंचायत की। एडवाका ग्राम पंचायत आज स्वास्थे के हर मोर्चे पर सजग और संपन्न है। जहां योग केंद्र में नियमित योग करने से लेकर आयुर्वेद केंद्र पर आयुर्वेदिक पद्धती से उपचार और प्राथमिक स्वास्थे केंद्र में ग्रामीनों के समुचित इलाज का प्रबंद है इसी तर है ओडिशा के गंजम जिले की ग्राम पंचायत भी आज स्वास्थे की द्रिष्टी से एक मिसाल बनी है ग्राम पंचायत के लोग ये समझते हैं कि पौश्टिक और संतुलित आहार के बिना अच्छी सेहत की कलपना नहीं की जा सकती इसलिए यहां कोशन वाटिका जबरदस्त तरीके से फल फूल रही है इस पंचायत में पीने के साफ स्वच पानी पर भी काफी जोर दिया गया है हर घर शौचालय और गाउं के हर कोने की साफ सफाई में इस गाउं की तस्वीर ही बदल कर रख दी है गर्भवती महिलाओं से लेकर लड़कियों के पोशन के लिए भी नियमित उपाए किये जाते हैं आम लोगों का हेल्थ कार्ड बनवा कर नियमित रूप से उनके स्वास्थे मानकों का रेकॉर्ड रखा जा रहा है इसी तरहे जम्मू कश्मीर के कठुआ जिले के कीरा नगर प्रखंड के उटा पंचायत ने भी अपने स्तर पर ग्रामीनों के जीवन में रंग भरने और उनकी जिंदगी को बेहतर करने का बीडा उठाया है स्वास्थे केंद्रों पर नियमित और निशुलक जाच का प्रावधान भी ग्रामीनों के लिए काफी मददगार साबित हुआ है साथ ही आंगनबाडी केंद्र भी एक स्वास्थे पंचायत बनाने की मुहिम में अपना योगदान दे रही है अब बात असम के काम रूप जिले के अजरा ग्राम पंचायत की पंचायत के पदा धिकारी अपनी ग्राम पंचायत को स्वस्थ और सम्रिद्ध बनाने की उपायों पर लगातार विमर्श करते हैं यहां रहने वाले समस्थ ग्रामीनों के आयुश्मान काड भी बन गए हैं मेरट उत्तर प्रदेश की मतौर ग्राम पंचायत में भी प्रात्मिक स्वास्थे केंद्र पर डॉक्तर नियमित रूप से मौजूद रहते हैं जहां गर्भवती महिलाओं से लेकर बुजूर्गों का खास ध्यान रखा जाता है आशाकार्य करता भी लगातार हर संभव मदद के लिए यहां मौजूद रहती है इन पंचायतों के द्वारा किये गए कारे स्वस्थ गाउं की दिशा में एक नया आयाम है देश की सभी पंचायते इन स्वस्थ प्रक्रियाओं को अपना कर अपने गाउं को स्वस्थ, सुखी और सम्रिध बना सकती है